नमस्कार मैं हूँ शाश्वत सिंग न्यूज पॉर्शोशल में आपका स्वागत है भारत में कोरोना वाइरस का प्रकोप लागातार बढ़ता जा रहा है स्वास्त मंत्राले के ताजा आंकडों के अनुसार देश में मरीजों की संख्या पहुँचकर 94,62,810 हो चुकी है जिसमें कुल एक्टिव केसेज 4,35,603 है अब तक 1,37,621 लोगों की मौत और 88,89,585 लोगों का उपचार हो चुका है और उन्हें हॉस्पिटल से छुटी दे दी गई है अगर बात की जाए उत्तरप्रदेश के लखनों की तो पीजी आई और लोहिया संस्थान के बाद अब केजी एम्यू में भी कोविट जांच के लिए पंद्रसो रुपे का शुल्क का नियम लागू हो गया है इस कारण अब सरकारी अस्पतालों में मरीजों का बोज बढ़ने की आशंका है दरसल इन अस्पतालों में कोविट जांच की बादिता नहीं है इसके अलावाद जांच भी मुप्त में हो रही है ऐसे में जांच शुल्क देने में अक्षम मरीज सरकारी अस्पतालों की ओर रुख करेंगे कोरोना महामारी से पहले तक केजी एम्यू की ओपिडी में रोजाना करीब 10,000 मरीज आते थे इसी तरह लोहिया संस्थान में 5,000 और पीजी आई में 3 से 2 से 3,000 रोज आते थे इनमें 50 प्रतिशत मरीज सूपर स्पेशलियटी के होते हैं जिनका इलाज अस्पतालों में नहीं हो सकता इसके उलट करीब 8,000 मरीज ऐसे होते हैं जिनका इलाज जिलास्पतालों में मुम्किन है विशेशग्यों के मताबिक ऐसे मरीज अस्पतालों का रुख कर सकते हैं सिविल वलूक बंदू अस्पताल के निदेशक डॉक्तर डियस नेगी ने बताया कि अभी कोविट जाँच के लिए शुल्क लेने का कोई आदेश नहीं है अस्पतालों में फिलाज जाँच निशुलक रहेगी लेकिन ओपिडी में आने वाले उन्हीं मरीजों की जाँच होगी जिनमें लक्षन काफी जादा होंगे बता दें कि मुख्य मंत्री योगी आदित के नाथ ने लखनों में कोरोना संक्रमन पर प्रभावी अंकुष के लिए रण नीतीब बनाने का निर्देश दिया है उन्होंने कहा कि राजधानी में डेंगू के प्रसार को रोकने के लिए साफ सफाई और सैनेटाइजन का अभियान पूरी सक्रियता से चलाया जाए इसके साथ ही एंटी लार्वा छिड़काव और फॉगिंग भी नियमित रूप से कराई जाए बेंगू तथा कोरोना और अन्य संचारी रोगों के नियंतरन के लिए उन्होंने कारवाही तेजी से जारी रखने का निर्देश दिया है उन्होंने कहा कि कोरोना के खिलाफ पूरी सतरकता और साफधानी बरतना बहुत जरूरी है प्रदेश में अब तक कोविड-19 के देड़ कड़ो टेस्ट किये जा चुके हैं जो देश में सरवाधिक हैं अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तिसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे न्यूस फॉर शोशल